हेलो दोस्तों, आज मैं लेके आई हूँ आप सबके लिए palak pakode की recipe, जिसे हम बनाएँगे बिल्कुल अलग तरीके से। बहुत ही ज़्यादा ये क्रिस्पी और टेस्टी बनता है। आप सब भी इस recipe को एक बार ज़रूर ट्राई करना। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर देना, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं। palak के पकौड़े बनाने के लिए हमने यहाँ पे palak लिए हैं, जिसे हमने बहुत ही अच्छे तरीके से धोकर साफ कर लिए हैं। इस तरह से हमें इसमें डंठल वाले palak नहीं चाहिए, बस पत्तियों को हमने धोकर अच्छे से साफ कर लिया है। इसे साइड में रख देते हैं। अब एक बॉल चाहिए हमें, जिसमें हमें एक अंडा ले लेना है। अंडे को हमें सबसे पहले जो है एक चम्मच की मदद से बहुत ही अच्छे तरीके से फेंट लेना है। अंडे को हमने बहुत ही अच्छे तरीके से फेंट लिया है और ये देखिए इस तरह से। अब हमें इसमें जो डालना है, यहाँ पे हमने लिया है एक कटोरी भर के हमें इसमें पानी डाल देना है और यहाँ पे हमने थोड़ा सा लाल मिर्च और नमक डाल देंगे टेस्ट के हिसाब से। यहाँ पे हमने ये रोस्टेड वाली धनिया डाल दी है। एक बड़ा चम्मच हमने यहाँ पे बेसन लिया है। आप इसके जगह मैदा भी ले सकते हैं। बेसन डालेंगे तो टेस्ट अच्छा आएगा। बस बेसन डाल देंगे। इसे बहुत ही अच्छे तरीके से फेंटते हुए हमें एक जो है घोल बना के तैयार कर लेना है। बेसन और अंडे का घोल बनके तैयार हो गया है। इसे हम रख देते हैं। यहाँ पे हमने जो है चार से पाँच उबले हुए आलू लिए हैं, जिसे हमने अच्छे से मैश कर लिया है। तो इसी से हमारा आलू मसाला बनेगा। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले गैस पर हमने पैन चढ़ा दिया है, जिसमें हमें तेल डाल देना है। तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा। यहाँ पे हमने एक चम्मच जो है सरसों डाल देना है। ढेर सारा जो है बारीक कटा हुआ लहसुन, इससे टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आएगा। आलू मसाला बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगा। तड़के को हमने हल्का लाल कलर का फ्राई कर लिया है। अब इसमें हम नमक डाल देते हैं और यहाँ पे हमने धनिया पाउडर लिया है, थोड़ा थोड़ा सा करके डाल देंगे। हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर इसमें डाल देना है। यहाँ पे हमने काश्मीरी मिर्च लिया है, थोड़ा सा वो डाल देंगे। अमचूर पाउडर डाल देंगे, थोड़ा सा अजीनोमोटो डाल देंगे। यहाँ पे हमने जो है कस्तूरी मेथी लिया है, इसे थोड़ा सा डाल देते हैं। बस कुछ सेकंड के लिए सारी चीज़ों को फ्राई करना है। इसके बाद जितने भी आलू को हमने मैश करके रखा है, सभी आलू को हमें इसमें डाल देना है और चम्मच से चलाते हुए इसे बढ़िया से मिला लेना है। मसाला आलू जो है बहुत ही अच्छे तरीके से मिल जाना चाहिए। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो सबसे पहले मिले आपको। ऐसे ही करके ये हमारा बहुत ही चटपटा पकौड़े के लिए आलू बनके तैयार हो गया है। तो इसे हम नीचे रख देते हैं। चलिए हमें आगे क्या करना है वो देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए पकौड़े के लिए आलू और यहाँ पे हमने बेसन और अंडे का घोल बना के तैयार किया है।
और यहाँ पर हमने पकौड़े बनाने के लिए palak के पत्ते लिए हैं। तो चलिए अब हम बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले जो हमने मसाला वाला आलू लिया है, ये हल्का सा ठंडा होना चाहिए। हाथों से इसे इस तरह से बहुत ही अच्छी तरीके से निकाल लेंगे और जिस तरह से हम रोल बनाते हैं उसी तरह से इसे थोड़ा सा हाथों से दबाते हुए इस तरह सा रोल बना लेंगे। अब देखिए कि हमें palak के पकौड़े बनाना कैसे है। जो हमने palak के पत्ते लिए हैं, इस तरह से इसके ऊपर रखना है एक हाथ से पकड़ के और दूसरे साइड इसे हमें इस तरह से रोल कर देना है। और ये देखिए, ऐसे ही करके हमें दूसरे पत्ते को भी रख के इसके ऊपर बहुत ही अच्छे तरीके से जो है रोल कर देना है। और ये देखिए, मैंने एक पकौड़े में दो palak के पत्ते को लगा के बहुत ही अच्छी तरीके से रोल कर दिया है। ये हमने जो लिया है वो है टूथ पिन, मैंने यहाँ पे बड़ा वाला लिया है। तो हमें करना क्या है, यहाँ पे एक टूथ पिन लेंगे जिसमें से हमें तोड़ के एक में दो भाग कर देना है। और ये हमारे छोटे छोटे से दो टूथ पिन बन के तैयार हो गए हैं। अब यहाँ पे जो हमने palak के पकौड़े बनाए हैं, इस तरह से इसमें जो है पिक कर देना है, इसके अंदर जो है डाल देंगे। इससे क्या होगा, palak के पकौड़े बहुत ही फिनिशिंग के साथ फ्राई होंगे। इसे हम रख देते हैं साइड में। तो चलिए हम दूसरे palak के पकौड़े को बना के तैयार कर लेते हैं। बहुत ही ज़्यादा ये इजी है बनाना, एकदम से नई recipe है ये। अभी तक आपने इसे नहीं बनाया होगा palak के पकौड़े को इस तरह से बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी और क्रिस्पी भी बनता है। तो इस नए तरीके से palak के पकौड़े को एक बार ज़रूर ट्राई करना। बस करना क्या है, आलू को हमें इस तरह से रोल करना है, palak के पत्ते को इसके ऊपर बहुत ही अच्छी तरीके से जो है रोल कर देना है। और ये हमारा palak का पकौड़ा बनके तैयार हो गया है। टूथ पिन से इसे पिक कर देंगे। और देखिए इसी तरह से हमने जो है सभी palak के पकौड़े को बना के तैयार कर लेना है। बहुत ही अलग तरीके से और बहुत ही इजी तरीके से palak के पकौड़े बनके तैयार हैं। तो चलिए अब इसे हम फ्राई करते हैं। अब जो बेसन और अंडे वाला घोल हमने बना के तैयार किया है, अब करना क्या है, एक पकौड़े को हमें इसके अंदर डाल देना है और बहुत ही अच्छी तरीके से हमें इसे डिप करके जो बेसन अंडे वाला घोल है इसी तरह से जो है हमें इसे डिप करके बाहर निकालना है। और यहाँ पर हमने पहले से पैन में तेल रखकर जो है गैस पे चढ़ा दिया था, तेल अच्छे से गर्म है। अब पकौड़े को हमें जो है बेसन वाले घोल में फटाफट से डिप करके डाल देना है तेल में फ्राई करने के लिए। बहुत ही अच्छी तरीके से और बहुत ही फिनिशिंग के साथ ये जो है palak के पकौड़े बनके तैयार हो जाते हैं। इन्हें फ्राई करने में भी कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। बस इसी तरह से हमें palak के पकौड़े को एक साइड जो है लाल कलर का फ्राई कर लेना है। जैसे ये एक साइड जो है हल्का लाल कलर का पक जाएगा, इसे हमें दूसरे साइड भी पलट देना है। बहुत ही ज़्यादा ये क्रिस्पी बनते हैं palak के पकौड़े। आप सब भी इसे एक बार ज़रूर बनाना। मैं बना रही हूँ इसे रमज़ान की इफ्तारी में। आप सब भी इस recipe को एक बार ज़रूर ट्राई करना। ये नए तरीके से palak के पकौड़े को ज़रूर बनाना। और ऐसे ही करके हमें सारे पकौड़े को फ्राई करके बाहर निकाल लेना है।
और ये देखिए, बहुत ही अलग और नए तरीके से हमारा palak pakoda बनके तैयार हो गया है। बहुत ही ज़्यादा ये क्रिस्पी बना है तो इस नए तरीके से palak के पकौड़े को एक बार ज़रूर बनाना। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट करके ज़रूर बताना कि ये रेसिपी आप सबको कैसी लगी। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो सबसे पहले मिले आपको। फिर मिलते हैं कुछ ऐसे ही एक नए वीडियो के साथ। Thank.